आज की इस वीडियो में हम करने वाले हैं चैप्टर थर्टीन Delhi Sultanate. तो इसमें हम Delhi Sultanate के बारे में पढ़ने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। During the late twelfth century India was divided into many small and large states. यानी कि ट्वेल्थ सेंचुरी के लास्ट में इंडिया बहुत सारे छोटे और बड़े स्टेट्स में बटा हुआ था। There was a lack of unity among different rulers. और वहाँ के अलग अलग जो रूलर्स थे, अलग अलग छोटे छोटे स्टेट्स के या बड़े स्टेट्स के, उनके बीच यूनिटी की बहुत ही कमी थी, लेक ऑफ यूनिटी था। Under the circumstances the ruler of a small state of Ghor, Ghiyasuddin Mahmud, popularly known as Mahmud Ghori, invaded India and conquered Punjab, Sindh and a few other states. इन सब परिस्थितियों का लाभ उठा करके गोर स्टेट का एक शासक था गयासुद्दीन महमूद, जो कि महमूद मोहम्मद गौरी के नाम से पॉपुलर था। उसने इंडिया पे आक्रमण किया और यहाँ पे पंजाब, सिंध और कुछ अन्य स्टेट्स पर अपना अधिकार कर लिया। और 1191 सी में उसने पृथ्वीराज चौहान के साथ युद्ध किया, जो कि दिल्ली और अजमेर का शासक था। पृथ्वीराज चौहान दिल्ली और अजमेर का शासक था, उसके साथ उसने युद्ध किया 1191 सीई में। लेकिन इसमें वह हार जाता है, क्योंकि इसमें पृथ्वीराज चौहान की कई सारे राजपूत रूलर्स ने सहायता हेल्प करते हैं, जिसके कारण से वह हार जाता है। लेकिन बट विद ग्रेट प्रिपरेशन, लेकिन नेक्स्ट टाइम वह बहुत ही बड़ी प्रिपरेशन तैयारी करके आता है और इस बार उसका साथ जयचंद देता है। जो जयचंद जो है वो भी यहीं पे जो अलग अलग जो स्मॉल और लार्ज किंगडम जो बटे हुए थे, उन्हीं में से जयचंद भी एक किंगडम का शासक था, जो कि पृथ्वीराज चौहान का राइवल्स था, यानी कि उसका प्रतिद्वंदी यानी दुश्मन था। उसने इसमें गोरी का साथ दिया और इस बार 1192 सी में गोरी ने दोबारा से पृथ्वीराज चौहान के साथ जब युद्ध किया तो इसमें पृथ्वीराज चौहान की हार हो गई। और पृथ्वीराज चौहान के साथ कई और सारे रूलर्स की को उसने हराया मोहम्मद गौरी ने और उनकी हत्या कर दी। The Turks captured Ajmer and Delhi. Later on Jaichand was also killed in a battle of in 1194 C. इसके बाद टर्क्स ने अजमेर और दिल्ली पर कब्जा कर लिया। अजमेर और दिल्ली पर पहले पृथ्वीराज चौहान का शासन था, तो जो मोहम्मद गौरी था उसने पहले से ही पंजाब, सिंध और कुछ अन्य स्टेट पे कब्जा कर रखा था, लेकिन पृथ्वीराज चौहान को हराने के बाद अब अजमेर और दिल्ली पर भी उसका अधिकार हो गया। तो इस युद्ध में उसने उसका साथ जयचंद ने दिया था, लेकिन बाद में उसने जयचंद के साथ भी एक बैटल किया, युद्ध किया और उसमें उसको हरा करके मार डाला और यह युद्ध हुआ था 1194 C. Muhammad Ghori return to Ghor with a large booty. He appointed Qutubuddin Aibak as his deputy in India. On 15 March 1206, Muhammad Ghori was killed by Khokhar soldier. The command of Indian territory came under Qutubuddin Aibak, who was Ghori's slave. Aibak established the slave dynasty in India. तो मोहम्मद गौरी यहाँ से काफ़ी सारा धन दौलत लेकर के लुट के वापस चला गया और उसने अपने एक सेनापति या और जिस सेनापति भी था और उसका गुलाम भी था कुतुबुद्दीन ऐबक, उसको यहाँ का शासन करने का भार उसके ऊपर सौंप करके, इंडिया का पर शासन करने का भार उसको सौंप करके यहाँ से वो चला गया। 1206 सी में मोहम्मद गौरी की खोखर सोल्जरों ने हत्या कर दी। तो जब इसकी हत्या हो गई तो अब कुतुबुद्दीन ऐबक जो है स्वतंत्र रूप से इंडिपेंडेंटली यहाँ पे इंडियन टेरिटरी का शासक बन गया और इसी ने ऐबक ने ही स्लेव डायनेस्टी की स्थापना की। इंडिया में स्लेव डायनेस्टी की स्थापना कुतुबुद्दीन ऐबक ने की। तो देखिए ये Delhi Sultanate है, इसके Delhi Sultanate के अंदर पांच डायनेस्टी हुए थे, फाइव डायनेस्टी हुई थी। जिसमें पहला था स्लेव डायनेस्टी, फिर आता है खलजी डायनेस्टी, फिर है तुगलक डायनेस्टी, फिर है सईद डायनेस्टी और लास्ट में है लोधी डायनेस्टी। तो इस Delhi Sultanate इतने फाइव जो डायनेस्टी थे इनके ये, ये 1206 से लेकर के 1526 तक इनका टाइम पीरियड था और इतने टाइम में ये फाइव डायनेस्टीज आई थी और इसी टाइम को हम पूरा मिला करके Delhi Sultanate कहते हैं। तो चलिए वन बाय वन सबका हम एक एक डायनेस्टी का आगे पढ़ते हैं। तो फर्स्ट हमारा है स्लेव और ममलुक डायनेस्टी। स्लेव डायनेस्टी को स्लेव या फिर ममलुक डायनेस्टी भी कहते हैं और Hindi में से गुलाम वंश भी कहा जाता है। तो इसका टाइम पीरियड था 1206 से लेकर के 1219 सी तक। कुत तो फर्स्ट जो रूलर था इस वंश का वो था कुतुबुद्दीन ऐबक, जो कि 1206 से 1210 सी तक था। He founded the slave dynasty as most of the ruler of his dynasty were slave और चिल्ड्रन ऑफ स्लेव्स। इसी ने स्लेव डायनेस्टी की स्थापना की थी और इस डायनेस्टी का नाम स्लेव डायनेस्टी इसलिए पड़ा था क्योंकि इस डायनेस्टी के ज़्यादातर रूलर जो थे वो या तो स्लेव थे या फिर स्लेव के बच्चे थे। Aibak established a strong kingdom based on military power. Aibak ने एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग किंगडम स्थापित किया था और उसकी जो मिलिट्री पावर थी वो भी बहुत अच्छी थी। He defeated Yildiz the ruler of Ghazni and freed Punjab from him. उसने यल्दोज़ को हराया जो कि गजनी का रूलर था, गजनी का शासक था, और उससे पंजाब को फ्री करा, आज़ाद करवाया और उस पर अपना अधिकार कर लिया। Aibak was a great patron of literature, art and architecture. Aibak जो था वो लिटरेचर का, साहित्य का, आर्ट का, आर्किटेक्चर का बहुत बड़ा संरक्षक था, यानी कि उनको सपोर्ट करता था। He built Qutub Minar and Quwwat ul Islam mosque in Delhi. उसने कुतुब मीनार और कुव्वत उल इस्लाम मॉस्क्यू मस्जिद दिल्ली में बनवाया। He also built a mosque known as ढाई दिन का झोपड़ा इन अजमार अजमेर। उसने अजमेर में ढाई दिन का झोपड़ा नाम का मॉस्क्यू भी बनवाया। He had literary gems like Hasan Azmi and Mubarak Shah in his court. उसकी कोर्ट में दो लिटरेरी जेम्स थे जैसे जिनके जैसे कि हसन आज़मी और मुबारक शाह, ये सब उसके कोर्ट के दो लिटरेरी जेम्स थे, यानी कि साहित्य के क्षेत्र में, लेखन के क्षेत्र में ये सब काफ़ी फेमस थे, उसे सलाह दिया करते थे। He died in to twelve hundred ten C और वो ट्वेल्व हंड्रेड टेन सी में उसकी मृत्यु हो जाती है।
Qutubuddin Aibak was succeeded by his son Aram Shah. Qutubuddin Aibak के बाद उसका पुत्र, उसका बेटा आराम शाह शासक बना। But he was not accepted by the nobles, लेकिन वह नोबल्स के द्वारा एक्सेप्ट नहीं किया गया। नोबल्स यानी कि जो अमीर लोग होते थे, जो उसके दरबार में आते थे, जिनकी जागीरें होती थी, ज़मीन होती थी और शासन के कार्य में जैसे कि शासक को सलाह दिया करते थे, तो उन्होंने इसके, इसको शासक के रूप में एक्सेप्ट नहीं किया। Therefore Iltutmish the son in law of Aibak and Subedar of Badaun was invited to rule. तो इस प्रकार से जब इन्होंने इसको एक्सेप्ट नहीं किया तो इन्होंने इल्तुतमिश का सन इन लॉ, उसका दामाद जो कि बदायूं का सूबेदार था, उसको यहाँ पर शासन करने के लिए बुलाया। He defeated Aram Shah and became the Sultan. और इल्तुतमिश ने आराम शाह को हरा दिया और सुल्तान बन गया। तो नेक्स्ट शासक है स्लेव डायनेस्टी का इल्तुतमिश, जो कि 1210 सी से 1236 सी तक रहा। He made Delhi his capital. Qutubuddin Aibak की जो कैपिटल थी वो लाहौर थी, इसने उसको चेंज करके दिल्ली को अपना कैपिटल बनाया। At the time of becoming Sultan he was confronted with many problems. सुल्तान बनने के समय उनके सामने कई सारी मुसीबत, मुसीबतें थी, कई सारी समस्याएँ थी। But he faced them bravely, लेकिन उन सब का इसने बहुत ही बहादुरी से सामना किया। He defeated his main rivals Yaldoz of Ghazni and Qubacha of Sindh and Multan. उसने बहुत ही बहादुरी के साथ अपने जो राइवल्स थे उनको हराया, राइवल्स जो उनके दुश्मन थे उसको हराया। गजनी का यालदोज था और सिंध और मुल्तान का कुबेचा, ये दोनों ही थे कुबेचा और यालदोज। यालदोज गजनी का था और कुबेचा सिंध और मुल्तान का था। Iltutmish was an able and shrewd military administrator. Iltutmish जो है वो बहुत ही योग्य सैन्य सेनानायक था, प्रशासक था, उसकी सेना व्यवस्था बहुत अच्छी थी। He liberated the Turkish empire from Ghazni and other foreign powers and consolidated it effectively. उसने जो टर्किश एम्पायर था को गजनी से मुक्त कराया और वहाँ और भी जो फॉरेन पावर्स थे, विदेशी शक्तियाँ थे, उनसे, उनसे जो है टर्किश एम्पायर को मुक्ति दिलाई और अपने आप को, अपनी स्थिति को और मजबूत बनाया। He diplomatically saved himself and Delhi from wrath of Mongol conqueror Genghis Khan by not giving shelter to Shah of Khwarizm, who was being chased by Genghis Khan on the pretext that Delhi's climate would not suit him. उसने बहुत ही कूटनीति से, सूझबूझ से दिल्ली को और अपने आप को चंगेज़ खां जो कि मंगोल का शासक था उससे बचाया, उसके गुस्से से बचाया था, क्योंकि उसका जो राइवल था शाह ख्वारिज्म का, वह भाग करके इल्तुतमिश के पास आ गया था, यहाँ पर शरण के लिए इल्तुतमिश के पास आ गया। तो जब वो यहाँ पे आ गया तो उसका पीछा करते हुए चंगेज़ खां भी इधर की ओर ही आ रहा था, लेकिन उसने शाह ऑफ ख्वारिज्म जो था, शाह था ख्वारिज्म का, उसको ये एक बहाना करके यहाँ से भगा दिया कि जो दिल्ली का क्लाइमेट है वो उसके लिए सूटेबल नहीं है, उसको सूट नहीं करेगा, और ये कह के उसने शाह को यहाँ से भगा दिया। और इस तरह से अपनी कूटनीति से उसने अपने आप को और दिल्ली को चंगेज़ खां के क्रोध से बचाया, क्योंकि चंगेज़ खां जो था उस समय बहुत ही शक्तिशाली शासक था। Iltutmish made many administrative reforms to strengthen his hold of on Delhi Sultanate. Delhi Sultanate को का जो प्रशासन था उसमें उसने कई सारे सुधार किए और शासन व्यवस्था को उसने मजबूत बनाया। He organized a group of forty Turkish nobles known as Chahila. उसने एक ग्रुप बनाया, ग्रुप ऑर्गेनाइज किया जिसमें फोर्टी टर्किश नोबल्स थे, यानी कि चालीस उसमें तुर्क अमीर थे, जिस ग्रुप को कहा जाता था चालीहा। चालीहा ग्रुप उसने बनाया। He divided his empire into many iqtas for administrative effect efficiency. उसने अपने एम्पायर को कई सारे इक्ताज में डिवाइडेड किया। इक्ताज यानी कि अभी के टाइम में जिस तरह से स्टेट, स्टेट के बाद डिस्ट्रिक्ट आता है, तो उस तरह छोटे छोटे डिस्ट्रिक्ट में उसने डिवाइड किया ताकि जो प्रशासन है वो अच्छी तरह से किया जा सके। ही इंट्रोड्यूस सिल्वर कॉइन्स। उसने सिल्वर के कॉइन चलाए जिन्हें टंका कहा जाता था और कॉपर कॉइन जिन्हें जीतल कहा जाता था उसे चलाया। Iltutmish was a patron of art and literature. Iltutmish art और लिटरेचर का संरक्षक था। Minhaj us Siraj was a famous writer of his court. Minhaj us Siraj इसके दरबार का एक फेमस राइटर था। He wrote accounts he wrote the accounts of Iltutmish reign. उसने इल्तुतमिश के प्रशासन के बारे में, उसकी शासन व्यवस्था के बारे में लिखा। लिटरेरी पर्सन्स यानी कि जो लिटरेरी पर्सन्स थे, लेखक वगैरह थे, जैसे कि रूहानी और उसामी, ये भी उसके कोर्ट में थे, जो उसके कोर्ट की यानी उसके दरबार में थे, उसकी शोभा बढ़ाते थे। ये बहुत ही अच्छे लेखक थे। Iltutmish was a staunch Sunni Muslim. Iltutmish एक बहुत ही कट्टर सुन्नी मुस्लिम था, यानी मुस्लिम अपने धर्म के सुन्नी मुस्लिम था, वो अपने धर्म के प्रति बहुत ही निष्ठावान था। He treated Shias and Hindus very badly. वो शिया और हिंदू के साथ बड़ा बहुत ही बुरा व्यवहार करता था, उनके साथ बहुत ही बैडली ट्रीट करता था। Due to the absence of any definite rule of heritage, क्योंकि हेरिटेज में विरासत में कोई ऐसा डेफिनेट रूल नहीं था कि किसके बाद कौन शासक बनेगा, तो ऐसे में there was a often situation of chaos after the death of a ruler. तो ऐसे में हर एक शासक की मृत्यु के बाद एक ऐसी सिचुएशन आती थी उथल पुथल की या आपसी कलह की, जिसमें कि कौन शासक बनेगा, तो इस तरह की स्थिति उत्पन्न हो जाती थी। Iltutmish had no faith in the capacity of his sons to rule. Iltutmish के अप, को अपने बेटों बेटों जो थे बेटों जो थे इल्तुतमिश के जो बेटे थे उनकी योग्यता पर उसे विश्वास नहीं था कि वे शासन का कार्य अच्छे से कर पाएंगे। So he nominated his daughter, इसलिए उसने अपनी बेटी को नॉमिनेट किया, उस जिन जो रजिया के सुल्तान के नाम से आगे शासक बनती है, एज his successor. उसने अपनी बेटी रजिया को अपना आगे आने वाला शासक के रूप में नॉमिनेट किया। He was an able and strong administrator, वह एक योग्य और शक्तिशाली एडमिनिस्ट्रेटर थी। अब है रजिया सुल्तान, जिसने 1236 से 1240 सी तक शासन किया। After the death of Iltutmish, Iltutmish की डेथ के बाद the nobles declared his eldest son Ruknuddin Firoz as the Sultan. तो इल्तुतमिश ने तो नॉमिनेट किया था अपनी डॉटर रजिया को, लेकिन जो नोबल्स थे उन्होंने उस, उसकी डेथ के बाद उसके बेटे रुकनुद्दीन फिरोज़ को, जो सबसे बड़ा बेटा था रुकनुद्दीन फिरोज़, उसको सुल्तान बना दिया। But he was murdered only seven months later and Razia became the Sultan. लेकिन वह जो है शासक जब बना उसके सात महीने के बाद ही उसकी हत्या कर दी गई और उसके बाद रजिया सुल्तान सुल्तान बन गई। Razia crushed her opponents, Razia ने अपने ओपोनेंट्स को, जो उसके ओपोनेंट्स थे उसको, उनकी शक्तियों को क्रश्ड कर दिया, उसको कुचल दिया। He gave higher position to non Turk nobles, उसने जो नॉन टर्क नोबल्स थे उनको हायर पोजीशन पे उनको नियुक्त किया। उनको जैसे कि पहले था कि जो टर्क लोग होते थे वही जो हायर पोजीशन पे होते थे, लेकिन उनको अब इसने क्या किया, जो नॉन टर्क थे, जो टर्क नहीं थे, उन लोगों को भी हायर पोजीशन पे इलेक्ट करना शुरू किया। She was an able military general and was considered as exceptionally capable ruler. वह एक बहुत ही एबल मिलिट्री जनरल थी, यानी सेनानायक थी, और माना जाता है कि वह एक असाधारण योग्यता वाली शासक थी। She used to dress up like a man while going to military expedition, यानी कि जब कभी वो सैनिक अभियान में जाती थी, किसी युद्ध में जाती थी, तो वह पुरुषों की तरह ड्रेसअप करके जाती थी, पुरुषों की तरह कपड़े पहन के जाती थी। Razia could rule for a short period of three and half years only. Razia एक काफ़ी कम समय के लिए शासक रही, मात्र साढ़े तीन साल के लिए। He was killed in a battle in twelve hundred forty C. Twelve hundred forty C में एक युद्ध में वह मारी गई। आफ्टर रजिया, रजिया के बाद Bahram Shah was made Sultan by the nobles. तो रजिया के बाद बहराम शाह को नोबल्स ने सुल्तान बनाया। He was killed in twelve hundred forty C और उसकी हत्या twelve hundred forty two C में कर दी गई। After that Alauddin Masud Shah ruled from twelve hundred forty C to, यहाँ पे देखिए मिसप्रिंट है, ये ट्वेल्व हंड्रेड सिक्सटी सिक्स नहीं ट्वेल्व हंड्रेड फोर्टी सिक्स होगा, क्योंकि इसके बाद ही 1246 से नसीरुद्दीन महमूद बनता है। तो बहराम शाह 1240 से 42 सी तक रहा, जिसको नोबल्स ने बनाया था, लेकिन उसकी हत्या हो गई 1242 सी में। उसके बाद अलाउद्दीन मसूद शाह को शासक बनाया गया, जो कि 1242 से 46 तक शासक रहा। इसके बाद नसीरुद्दीन महमूद, जो कि 1246 से 66 सी तक शासक बनता है। In the year twelve hundred in the year 1246 the youngest son of Iltutmish, Iltutmish का सबसे छोटा बेटा 1246 सी में नसीरुद्दीन महमूद के नाम से सुल्तान बना ही और उसने 20 ईयर्स तक शासन किया। और गयासुद्दीन बलबन जो कि उसके प्राइम मिनिस्टर था और एक्चुअल में रूलर भी वही था, क्योंकि ये बहुत ही योग्य था गयासुद्दीन बलबन। और जैसा ये, ये नसीरुद्दीन महमूद जो था ये तो अयोग्य था, इल्तुतमिश को तो पहले से ही पता था कि उसके कोई जो बेटे हैं वो कोई योग्य शासक नहीं है, तो ये बस नाम मात्र का शासक था। मेन जो था वो तो बलबन ही शासन का सारा कार्यभार संभालता था, तो एक्चुअल रूलर वही था। ये इसका प्राइम मिनिस्टर था Balban. After the death of Nasiruddin Mahmud, Nasiruddin Mahmud की डेथ के बाद जब नसीरुद्दीन महमूद की डेथ हो गई 1266 सी में, तो बलबन राजा बन गया, बलबन सुल्तान बन गया, क्योंकि जो नसीरुद्दीन महमूद था उसका कोई बेटा नहीं था। अब है गयासुद्दीन बलबन। तो गयासुद्दीन बलबन 1266 से 86 सी तक रहा था। Balban was a strong and capable ruler, यह एक स्ट्रांग और योग्य शासक था। He suppressed all opposition and created an atmosphere of obedience and patriotism towards the Sultanate. तो इसने जो अपने जितने भी ओपोजिशन थे, जो विरोधी थे, उन सबको दबा दिया था और इसने एक ऐसा एटमॉस्फेयर क्रिएट किया था जिसमें सल्तनत के सुल्तान के प्रति सब कोई ओबीडियंस हो और देशभक्ति हो सल्तनत के प्रति। Balban ended the power of the group of forty Turkish nobles to consolidate his position. अपनी पोजीशन को मजबूत करने के लिए बलबन ने जो ग्रुप था फोर्टी टर्किश का उसको उसको समाप्त कर दिया, उसका, उसकी पावर को एंड कर दिया और इस ग्रुप को ख़त्म कर दिया। ये ग्रुप जो था किसने, इल्तुतमिश ने बनाया था, तो इस ग्रुप को बलबन ने ख़त्म कर दिया। He was a sultan who believed in complete justice. ये एक ऐसा सुल्तान था जो कि न्याय में विश्वास करता था। He did not spare any wrong doer whether a common man or a noble. वह कभी भी एक गलत करने वाले को छोड़ता नहीं था उसके साथ, और चाहे वह कॉमन मैन हो या फिर एक नोबल हो, अमीर यानी कि अमीर हो या फिर एक नोबल मैन हो, अगर उस किसी ने गलत किया है तो वह उसको उसकी सज़ा देता था, उसके साथ किसी तरह का भेदभाव नहीं करता था, उसे छोड़ता नहीं था। His darbar was very discipline. उसका दरबार बहुत ही डिसिप्लिन था, अनुशासन था। वहाँ पर nobody could talk or laugh without his permission. उसकी परमिशन के बगैर कोई भी ना तो बात कर सकता था और ना तो हंस सकता था, और एल्स फेस्ड पनिशमेंट, और नहीं तो फिर उसे पनिशमेंट मिलती थी। He enhanced the prestige and power of sultan. उसने सुल्तान की पावर और प्रेस्टीज को काफ़ी बढ़ाया। He safeguarded his frontiers by constructing many forts. उसने अपनी सीमाओं की रक्षा के लिए, सुरक्षा के लिए बहुत सारे किले बनवाए और वहाँ पे जो उसके बेस्ट गार्ड थे, जो अच्छे सेनापति थे, सैनिक थे, उन्हें वहाँ पर नियुक्त किया। Balban died in 1286। बलबन की मृत्यु हो जाती है 1286 में। After his death a situation of confusion prevailed for some times. उसकी डेथ के बाद, उसकी मृत्यु के बाद एक कन्फ्यूजन वाला सिचुएशन क्रिएट हो जाता है कि अब राजा कौन बनेगा और ऐसे ही सिचुएशन बनती है। तो जब 1219 सी में जलालुद्दीन, जो कि आगे जलालुद्दीन खिलजी के नाम से जाना जाता है और खिलजी डायनेस्टी की स्थापना करता है, तो जलालुद्दीन जो होता है वो बलबन के जो वीक और इनकैपेबल इनकैपेबल सक्सेसर होते हैं, बलबन के जो कमज़ोर और अयोग्य शासक थे, उनको उखाड़ फेंकता है, ओवर थ्रू उनको हटा देता है और उसकी जगह पे वो सिंहासन पर कब्जा कर लेता है। कौन? जलालु जलाउद्दीन खिलजी। तो इस पार्ट में हम यहीं तक पढ़ेंगे। नेक्स्ट पार्ट में हम करेंगे खिलजी वंश के बारे में, जिसमें खिलजी वंश और खिलजी डायनेस्टी के बारे में, जिसकी स्थापना जलालुद्दीन खिलजी ने करी थी। तो आई होप यहाँ तक आपको अच्छे से समझ में आया हो। वीडियो देखने के लिए थैंक यू।